Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं class six maths chapter two whole numbers के exercise 2.1 का नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें बोला गया है replace each box by the correct digit in each of the following. तो यहाँ पे आपको रिप्लेस करना है हर एक बॉक्स को जो कि क्वेश्चन में दिए हैं स्टूडेंट्स, आप देख सकते हैं बॉक्सेस दिए हैं। तो इस बॉक्स को हटाना है, रिप्लेस करना है और इसके बदले आपको करेक्ट डिजिट यानी कि सही डिजिट लिखना है, यानी कि जीरो से नाइन तक, यानी कि zero one two three four five six seven eight nine जो भी डिजिट आएगा इस बॉक्स के बदले आपको लिखना है, राइट। रिप्लेस का मतलब होता है कि इसको हटाओ और इसके बदले करेक्ट डिजिट लिखो जो भी वहां पे आना चाहिए। क्वेश्चन क्लियर है? तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जहां पे 4941 नंबर दिया है एंड माइनस किया गया है, यानी कि यहाँ पे माइनस करना है स्टूडेंट्स। दो बॉक्स हैं, देन 68 और आंसर में 28 और दो बॉक्स है, तो हमको यहाँ पे माइनस करना है, राइट। तो देखिए वन में से एट माइनस होता नहीं है, तो ये बाजू वाले से बोरो लेगा तो ये हो जाएगा थ्री, राइट, ओके, और ये हो जाएगा इलेवन, राइट, ये क्या हो जाएगा इलेवन। अब इलेवन में से एट माइनस करेंगे तो हो जाएगा ये थ्री स्टूडेंट्स, राइट, तो ये हो गया थ्री, राइट। देन थ्री में से सिक्स माइनस होता नहीं है तो इससे बोरो करेगा तो ये एट हो जाएगा और ये थ्री हो जाएगा थर्टीन। थर्टीन में से सिक्स को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा सेवन, राइट। अब यहाँ पे स्टूडेंट्स एट में से क्या माइनस करेंगे तो एट आएगा, तो एट में से जीरो माइनस करने पे हमको एट मिलेगा, राइट। एंड देन फोर में से कितना माइनस करें तो हमको टू मिलेगा, तो फोर में से टू माइनस करने पे हमको टू मिलने वाला है। तो ओवरऑल आंसर हो जाएगा टू जीरो सेवन थ्री। ये है वो नंबर जो कि इन बॉक्स के बदले रिप्लेस किए जाएंगे, ओके। तो ये हो जाएगा कुल मिला के आंसर। इसी का नेक्स्ट क्वेश्चन है 431, उसमें से माइनस किया गया है थ्री फाइव एंड कुछ बॉक्स है और आंसर में दिया है बॉक्स एंड सिक्स। यहाँ पे भी हमको माइनस करना है स्टूडेंट्स। अब देखिए वन में से क्या माइनस करेंगे तो सिक्स आएगा, तो वन में से अगर जीरो माइनस करेंगे तो वन आएगा, तो ये गलत हो जाएगा। अगर यहाँ पे वन लिखते हैं तो वन में से वन जाएगा तो जीरो, तो जीरो भी नहीं है, तो यानी कि यहाँ पे अगर वन में से टू, अब वन में से टू माइनस होगा नहीं, यानी कि ये बोरो तो लेगा या, तो ये बोरो लेगा तो ये हो जाएगा टू और ये हो जाएगा इलेवन, राइट, ये क्या हो जाएगा इलेवन हो जाएगा। अब इलेवन में से कितना माइनस करें तो सिक्स आएगा, तो इलेवन में से फाइव माइनस करेंगे तो सिक्स आएगा, राइट स्टूडेंट्स, ओके। अब टू में से फाइव माइनस करना है तो टू में से फाइव माइनस होगा नहीं, तो ये बोरो लेगा तो हो जाएगा थ्री एंड ये हो जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व में से फाइव माइनस करेंगे तो हो जाएगा सेवन एंड थ्री में से थ्री यानी कि जीरो, जीरो लिखने की जरूरत नहीं है। तो इस तरीके से पहले बॉक्स में फाइव एंड सेकंड बॉक्स में सेवन आ जाएगा स्टूडेंट्स, क्लियर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें बोला गया है find the difference between the largest four digit number and the smallest five digit number.
तो यहाँ पे स्टूडेंट्स आपको फाइंड करना है डिफरेंस। डिफरेंस का मतलब Mathematics में माइनस करना होता है, ओके, ये चीज आप याद रखेंगे। तो आपको यहाँ पे डिफरेंस करना है यानी कि माइनस करना है किस किस के बीच में। लार्जेस्ट 4 डिजिट का नंबर होना चाहिए एंड स्मॉलेस्ट 5 डिजिट का नंबर होना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले लिखते हैं कि लार्जेस्ट 4 digit number क्या होता है, वो होता है, लिखेंगे लार्जेस्ट 4 digit number. अब देखिए स्टूडेंट्स, जब भी आपको लार्जेस्ट नंबर बनाना हो तो जितने डिजिट बोलते हैं उतने 9 लिखते हैं, यानी कि 9 9 9 9। क्लियर है। उसके बाद बोला है स्मॉलेस्ट 5 digit number, लिखेंगे स्मॉलेस्ट 5 digit number. अब देखिए स्टूडेंट्स, जब भी आपको स्मॉलेस्ट नंबर बनाना हो, जितने भी डिजिट बोलता है, ओके, 1 2 3 4 5 डिजिट है, राइट, तो सबसे पहले वाले प्लेस में 1 लिखेंगे और बाकी सब में 0 से फिल कर देंगे, यानी कि हो जाएगा 10,000। ओके, अब यहाँ पे आपको क्या करना है स्टूडेंट्स, आपको जो है यहाँ पे डिफरेंस करना है यानी कि माइनस करना है। तो अब बड़े नंबर में से छोटा नंबर माइनस हो सकता है, छोटे में से बड़ा नंबर माइनस नहीं होता है। तो चलिए डिफरेंस फाइंड करते हैं, लिखेंगे डिफरेंस। अब ये हो जाएगा कैसा, ये हो जाएगा 10,000 माइनस 9999 मीन्स 9,999। जीरो में से 9 माइनस होता नहीं स्टूडेंट्स, राइट। तो यहाँ पे क्या होगा, ये इसके पास जाएगा बोरो लेने, इसके पास भी नहीं, ये इसके पास, ये इसके पास, तो ये 10 है, 10 ये खुद हो जाएगा 9, ये हो जाएगा 10, 10 में से इसको 1 देगा तो ये हो जाएगा खुद 9, ये हो जाएगा 10, 10 में से इसको 1 देगा तो ये हो जाएगा खुद 9 और ये हो जाएगा 10। तो 10 में से 9 गया 1, 9 में से 9 गया 0, 9 में से 9 गया 0, 9 में से 9 गया 0, यानी कि डिफरेंस कितना आया, डिफरेंस आया 1, क्योंकि 1 के सामने के जो जीरो होते हैं वो कभी भी काम के नहीं होते हैं, राइट। किसी भी नंबर के सामने कितने ही जीरो लगा दो वो कभी भी काम के नहीं होते हैं, तो आंसर होगा 1। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है। तो इस तरीके से जब हम डिफरेंस फाइंड करेंगे स्मॉलेस्ट 5 digit number का एंड लार्जेस्ट 4 digit number का, तो आंसर होगा 1। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें बोला गया है the population of a town is seven lakh eighty two thousand six hundred eleven if the number of males is four lakh sixteen thousand nine hundred seventy six, find the number of females. यानी कि इस क्वेश्चन का मतलब है कि किसी एक टाउन, एक शहर का जो पॉपुलेशन है, यानी कि वहां पे रहने वाले जितने लोग हैं वो कितने हैं, seven lakh eighty two thousand six hundred eleven है, राइट। एक टाउन में, एक शहर में रहने वाले लोगों की जो संख्या है, जो नंबर है, वो है seven lakh eighty two thousand six hundred eleven. अब इफ यानी कि अगर जो मेल्स हैं, नंबर ऑफ मेल्स यानी कि जितने वहां पे मेल्स हैं, बॉयज हैं, मर्द हैं, ओके। तो जो मेल्स हैं वो है four lakh sixteen thousand nine hundred seventy six. अब आपको यहाँ पे फाइंड करना है कि कुल फीमेल्स कितनी है, कुल लेडीज कितनी है, ओके। तो मान लेते हैं हमको पता तो नहीं है कि फीमेल्स कितनी है, तो हम यहाँ पे लेट करेंगे, मानेंगे कि लेट कर रहे हैं कि नंबर ऑफ फीमेल्स जो है वो एक्स है, ओके। तो अब देखिए स्टूडेंट्स, मेल्स और फीमेल्स सब लोग वहां एक टाउन में रहते हैं। तो देखिए अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, ये फीमेल्स हैं एक्स और मेल्स कितने रहते हैं वो है four lakh sixteen thousand nine hundred seventy six. इन दोनों को प्लस करेंगे, यानी कि जितने मेल्स हैं और जितने फीमेल्स हैं दोनों को प्लस कीजिए तो टोटल वहां पे कितने लोग रहते हैं वो है seven lakh eighty two thousand six hundred eleven. तो यहाँ पे स्टूडेंट्स आपको ये समझना चाहिए कि हमने इन दोनों को प्लस क्यों किए, क्योंकि मेल्स और फीमेल्स दोनों को प्लस करने पे ही तो टोटल वहां पे रहने वाले लोगों की संख्या या फिर नंबर्स पता चलेंगे, राइट। क्योंकि अगर टाउन में कुल रहने वाले लोगों की क्वांटिटी या नंबर जो है वो है seven lakh eighty two thousand six hundred eleven, तो यहाँ पे इनमें ही मेल्स और फीमेल्स ही होंगे, तो मेल्स और फीमेल्स को प्लस करने पे ही हमको मिलेगा seven lakh eighty two thousand six hundred eleven, okay. अब हमको यहाँ पे एक्स फाइंड करना है, तो जो हमको फाइंड करना होता है वो अकेला होना चाहिए, ये हमने पिछले वीडियोस में भी डिस्कस किए हुए, राइट। तो इसके साथ में जो नंबर है इसको हमको इक्वल के राइट साइड पे यानी कि इस साइड भगाना पड़ेगा। तो अब देखिए स्टूडेंट्स, आपको हमने पिछले वीडियोस में पढ़ा चुके हैं कि जब इधर वाला नंबर इक्वल के उधर जाता है तो अगर यहाँ पे इसके सामने प्लस है, ये उधर जाएगा तो हो जाएगा माइनस, राइट। तो ये हो जाएगा x is equal to x के इक्वल में उधर में जो नंबर था उसको पहले लिखेंगे, तो seven eight two six one one और ये प्लस का उधर जाएगा तो हो जाएगा minus four one six nine seven six. अब चलिए इसको यहाँ पे रफ में माइनस करते हैं तो हो जाएगा ये seven eight two six one one minus four one six nine seven six minus करते हैं तो ये हो जाएगा जीरो, ये हो जाएगा इलेवन, इलेवन माइनस सिक्स हो जाएगा फाइव। अब ये जीरो में से सेवन माइनस होगा नहीं तो हो जाएगा ये फाइव, ये हो जाएगा टेन, टेन माइनस सेवन हो जाएगा थ्री, फाइव में से नाइन माइनस होगा नहीं तो ये हो जाएगा वन एंड ये हो जाएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन में से नाइन माइनस करेंगे तो हो जाएगा सिक्स, राइट। वन में से सिक्स माइनस होगा नहीं तो हो जाएगा ये सेवन और ये हो जाएगा इलेवन, इलेवन माइनस सिक्स यानी कि हो जाएगा ये फाइव, सेवन में से वन गया तो हो जाएगा सिक्स, सेवन में से फोर गया तो थ्री। तो इतने हमको ये माइनस करने पे मिल जाएगा, तो हो जाएगा x is equal to three six five six three five. तो यानी कि x क्या था, ये नंबर ऑफ फीमेल्स था, तो हमको नंबर ऑफ फीमेल्स मिल गया है, वो है three lakh sixty five thousand six hundred thirty five. तो लिखेंगे यहाँ पे। अब देखिए नंबर ऑफ फीमेल्स हमने लेट किए थे यानी कि माने थे पहले, अब हमको पक्का पता चल गया कि कितना है, तो हम लिखेंगे so Number of females is equal to x था, x कितना आ गया इतना, तो लिखेंगे three lakh sixty five thousand six hundred thirty five. ये हो जाएगा हमारा final answer. Okay students, clear है? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें बोला गया है find the whole number represented by the letter small n in each statement. यानी कि यहाँ पे आपको फाइंड करना है whole number को जो कि रिप्रेजेंट किया गया है लेटर एन के थ्रू। देखिए क्वेश्चन में एक यहाँ पे लेटर है एन, राइट? तो इस एन के लिए कौन सा whole number आएगा ये आपको यहाँ पे फाइंड करना है। ओके, वन बाय वन यहाँ पे और भी स्टेटमेंट्स है, तो वन बाय वन आपको ढूंढना है कि इस स्मॉल एन के लिए कौन सा whole number यहाँ पे रिप्रेजेंट किया जाएगा या फिर दिखाया जाएगा। तो चलिए करते हैं सॉल्व एंड फाइंड करते हैं वो कौन सा whole number होगा इस स्मॉल एन के लिए। ओके स्टूडेंट्स, तो अब स्टूडेंट्स यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन में है n plus four is equal to nine, हमको एन पता करना है। तो एक लॉजिक है स्टूडेंट्स जो कि हमने पिछले वीडियो में हम आपको बता चुके हैं कि अगर हमको जो भी चीज फाइंड करना है तो वो अकेला होना चाहिए, उसके साथ में कोई और नहीं होना चाहिए। तो अब देखिए एन के साथ में कौन है, प्लस फोर है, तो प्लस फोर को हमको इसको उधर भगाना होगा, राइट स्टूडेंट्स। तो अगेन सेम वही चीज है जो कॉन्सेप्ट हमने आपको बताए हैं कि जब हम इसको उधर भगाएंगे तो इसके सामने का साइन चेक करेंगे, इसके सामने प्लस फोर है, ओके प्लस साइन है, तो इसको जब हम उधर भगाएंगे तो ये माइनस फोर हो जाएगा। तो चलिए पहले क्वेश्चन नोट डाउन करते हैं। तो हो जाएगा n plus four is equal to nine. अब इसको हम ट्रांसपोज कर रहे हैं, उधर भगा रहे हैं, तो हो जाएगा ये n is equal to nine जो पहले से वहां पे था उसको पहले लिखेंगे, प्लस फोर उधर जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस फोर और इधर एन अकेला बच जाएगा। तो यहाँ पे n is equal to nine में से फोर माइनस करेंगे तो हो जाएगा फाइव। तो ये हो जाएगा आपका आंसर। क्लियर है स्टूडेंट्स? ये चीज भूलना मत कि अगर इक्वल के इधर वाला प्लस है उधर जाएगा तो ये माइनस हो जाएगा, माइनस उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, मल्टीप्लाई उधर जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, ओके, एंड डिवाइड उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये आपको चीजें पता होनी चाहिए। अब आप बड़ी क्लास में जा रहे हैं, ओके, ये याद कर लेंगे, प्लस का माइनस, माइनस का प्लस, मल्टीप्लाई का डिवाइड और डिवाइड का मल्टीप्लाई होता है। तो यहाँ पे क्योंकि फोर के सामने प्लस था तो इसलिए ये उधर गया तो ये माइनस फोर हो जाएगा। क्लियर है स्टूडेंट्स? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन है n plus seven is equal to sixteen. हमको एन फाइंड करना है तो यहाँ पे ये अकेला होना चाहिए, प्लस सेवन उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, देखिए इक्वल के उधर सिक्सटीन था तो उसको पहले लिखेंगे, प्लस सेवन उधर जाएगा तो हो जाएगा माइनस सेवन, क्योंकि प्लस जब उधर जाता है तो माइनस हो जाता है और यहाँ पे बच जाएगा एन अकेला। तो एन इज इक्वल टू हो जाएगा सिक्सटीन में से सेवन माइनस करेंगे तो हो जाएगा ये नाइन, एंड यही आपका फाइनल आंसर होगा।
ओके स्टूडेंट्स, इतना क्लियर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें बोला गया है फाइंड द डिफरेंस। डिफरेंस का मतलब मैंने आपको बताया था कि मैथ्स में डिफरेंस का मतलब होता है माइनस करना है। तो आपको यहाँ पे डिफरेंस फाइंड करना है, यानी कि माइनस करना है। वैसे क्वेश्चन में भी दिया है माइनस करना है। तो चलिए वन बाय वन माइनस करते हैं। 463 माइनस नाइन करेंगे तो 3 में से 9 माइनस होगा नहीं, तो ये हो जाएगा 5 और ये हो जाएगा 13। 13 में से 9 को माइनस करेंगे यानी कि हो जाएगा ये 4, राइट। देन 5 रहेगा एज इट इज एंड 4 रहेगा एज इट इज, तो आपका आंसर हो जाएगा 454। ओके स्टूडेंट्स, इतना क्लियर है। अब चलिए इसको माइनस करते हैं। तो यहाँ पे जो है वो है 5645 माइनस 99। तो चलिए माइनस करते हैं। 5 में से 9 माइनस होगा नहीं तो ये बोरो लेगा तो हो जाएगा 3, ये हो जाएगा 15। 15 में से 9 माइनस करेंगे तो हो जाएगा 6, 3 में से 9 माइनस होगा नहीं तो हो जाएगा 5 एंड ये हो जाएगा 13। 13 में से 9 माइनस करेंगे तो हो जाएगा ये 4, ओके, एंड ये 5 रहेगा एज इट इज एंड ये 5 रहेगा एज इट इज, तो ये हो जाएगा आपका final answer. Okay students, clear है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें बोला गया है फाइंड द वैल्यू ऑफ, ये आपके पास कुछ दो नंबर का मल्टीप्लाई है, देन प्लस दो नंबर का मल्टीप्लाई है, प्लस दो नंबर का अगेन मल्टीप्लाई है। तो आपको इस क्वेश्चन में आपको वैल्यू फाइंड करना है, यानी कि फाइनल आंसर कितना होगा ये आपको निकालना है स्टूडेंट्स। ओके, तो चलिए इसको पहले क्वेश्चन को लिख लेते हैं कि क्वेश्चन में क्या बोला है। ये है 8937 मल्टीप्लाई बाय 648 प्लस एट, ओके, 8937 मल्टीप्लाई बाय 122 प्लस 8937 मल्टीप्लाई बाय 230। ओके, क्वेश्चन क्लियर है। अब देखिए आपको एक चीज बताता हूं स्टूडेंट्स, अगर दो नंबर के बीच में मल्टीप्लाई है मतलब वो एक ही चीज है, ये एक पेयर में है, ये एक साथ है। प्लस यहाँ माइनस जो है वो अलग अलग करता है, मल्टीप्लाई जो है वो उनको जोड़ता है, कंबाइन करता है। ओके, यानी कि ये एक साथ है, एक ही पेयर में। देन इसमें से देखिए, इसमें अगर आप देखेंगे तो ये दोनों पेयर में है क्योंकि इनके बीच में मल्टीप्लाई है। देन इनके बीच में भी मल्टीप्लाई है तो ये दोनों भी पेयर में होंगे। ओके, तो यहाँ पे दो बार बीच में प्लस है। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे ध्यान से देखिए कि 8937, 8937, 8937 ये जो नंबर है ये सबके पास सेम नंबर है, कॉमन नंबर है। ओके, ध्यान से देखिएगा, मैं आपको यहाँ पे एक तरीका बताने वाला हूं इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने का जो कि बहुत ही सिंपल होने वाला है। तो पहले आप ये ध्यान रखिए कि अगर दो नंबर के बीच में मल्टीप्लाई है तो वो एक ही यूनिट माना जाएगा, एक ही पेयर माना जाएगा, वो अलग नहीं है। ओके, ऐसे ही यहाँ पे भी ये दोनों पेयर में है, ये दोनों भी पेयर में है। इसके बाद आपको चेक करना होता है कि क्या इनमें कोई नंबर कॉमन या फिर सेम है क्या। तो हमको यहाँ पे देखने से पता चल गया कि 8937 जो नंबर है वो तीनों के पास है। तो अब क्योंकि ये नंबर तीनों के पास है तो जो नंबर सेम होता है उसको हम एक बार ही लिखेंगे 8937, ओके, एंड बाकी लगा देंगे ब्रैकेट। ओके, यानी कि मैं अगर आपको इसी चीज को दूसरे तरीके से बताऊं तो जो नंबर सेम है उसको हम ब्रैकेट के बाहर लिख देते हैं, यानी कि ब्रैकेट के बाहर निकाल देते हैं। ओके, और ये कैसे हुआ, तो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी हमने आपको पढ़ाए थे, ये उसी प्रॉपर्टी से हो रहा है। ओके, तो ऑलवेज रिमेंबर, जब कोई नंबर सेम होता है तो उसको ब्रैकेट के बाहर निकाल दो, और मैंने आपको बताया था कि ब्रैकेट को मैं घर बोलता हूं, तो घर के बाहर निकाल दो जो भी सेम है। ओके, इतना क्लियर है। अब जो जो बच गया है वो नंबर आपको यहाँ पे लिखना है। जैसे कि यहाँ पे 8937 ये तो बाहर चले गया है, बचा क्या 648, तो हम लिखेंगे 648। उसके बाद यहाँ पे प्लस है, राइट। अब इसमें से 8937 जो है वो बाहर चले गया है, बच गया यहाँ पे 122। फिर है प्लस, इसमें से भी ये बाहर चले गया, बच गया यहाँ पे 230। क्लियर है स्टूडेंट्स? एक बार फिर से बोल देता हूं मैं, जो नंबर सेम होता है वो बाहर चले जाता है ब्रैकेट के, और जो बाकी चीजें बच गई है, जो बाकी नंबर बच गए वो एज इट इज लिखते हैं। अब यहाँ पे आपके माइंड में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि यहाँ पे मल्टीप्लाई साइन था, आपने इसको क्यों छोड़ दिए? तो एक्चुअली इस नंबर और इस ब्रैकेट के बीच में जब कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट मल्टीप्लाई होता है। यानी कि आप ये बोल सकते हैं कि 8937 मल्टीप्लाई ये जो है ये बाहर निकल गया है। ओके स्टूडेंट्स, इतना क्लियर है। चलिए अब आगे सॉल्व करते हैं। तो लिखेंगे 8937 रहेगा एज इट इज। अब देखिए यहाँ पे पहले इन दोनों नंबर को प्लस करते हैं, तो 8 प्लस 2 हो जाएगा 0, कैरी आया 1, 4 प्लस 2 6 प्लस 1 7, 6 प्लस 1 7, प्लस ये है 230 लिखेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट स्टेप में 8937 मल्टीप्लाई बाय इनको प्लस कीजिए, 0 प्लस 0 0, 7 प्लस 3 ये हो जाएगा 10, कैरी आया 1, 7 प्लस 2 9 प्लस 1 10। अब देखिए क्योंकि यहाँ पे एक ही नंबर है तो आपको ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है स्टूडेंट्स। अब आपको सिंपली मल्टीप्लाई करना है, तो 1 का मल्टीप्लाई जब इनसे करेंगे तो हमको यही नंबर मिलेगा 8937, आखिरी में 3 जीरो बच गए तो यहाँ पे आंसर में 3 जीरो लगाएंगे एंड ये हो जाएगा आपका फाइनल आंसर। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें बोला गया है find the product of the largest 3 digit number and the largest 5 digit number. अब यहाँ पे आपको क्या करना है स्टूडेंट्स, आपको फाइंड करना है प्रोडक्ट। प्रोडक्ट मतलब होता है मैथ्स में मल्टीप्लाई करने के बाद दो नंबर को जो हमको आंसर मिलता है, ओके, यानी कि दो नंबर को मल्टीप्लाई करने के बाद जो हमको आंसर मिलता है उसको हम बोलते हैं प्रोडक्ट। अब यहाँ पे जो प्रोडक्ट है, जो मल्टीप्लाई है, वो किस किस का करना है, वो है लार्जेस्ट 3 डिजिट का एंड लार्जेस्ट 5 digit number का। तो चलिए सबसे पहले लिखते हैं कि जो लार्जेस्ट 3 digit number है वो क्या होगा।
वो हो जाएगा। अब देखिए लार्जेस्ट नंबर जब भी बनाना हो तो उतने डिजिट जो है आप नाइन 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 लिख देंगे तो नाइन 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 ऐसी हमको लार्जेस्ट फाइव digit number लिखना है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये हो जाएगा nine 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 nine. तो इन दोनों नंबर को हमको जो है वो मल्टीप्लाई करना है। अब यहाँ पे फाइव डिजिट का लार्जेस्ट नंबर लिखना था तो पांच बार हमने nine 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 लिख दिए। ओके, इसको हमको इन दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करना है और जो प्रोडक्ट आएगा वो हमको यहाँ पे बताना है। तो चलिए प्रोडक्ट निकालते हैं, यानी कि मल्टीप्लाई करते हैं, तो हो जाएगा ये nine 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 multiply by nine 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 nine. अब स्टूडेंट्स आप चाहें तो इसको सिंपल तरीके से मल्टीप्लाई करके भी आंसर लिखेंगे, तब भी आपका आंसर सही होगा, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन में कहीं से भी आपको ये बोला नहीं गया है कि आपको किस तरीके से मल्टीप्लाई करना है। ओके, तो अगर आप इसका मल्टीप्लाई करके डायरेक्ट आंसर लिखेंगे तो भी चल जाएगा, अदरवाइज मैं आपको एक और तरीका दिखाना चाहता हूं जो कि मल्टीप्लाई करने के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ईजी होगा। अब देखिए क्या होगा, ये हो जाएगा नाइन नाइन नाइन, पहले वाले नंबर को एज इट इज लिखिए। अब इस नंबर को राउंड फिगर में क्या लिख सकते हैं, नंबर क्या है one tens hundred thousand ten thousand, यानी कि ninety nine thousand nine hundred ninety nine. तो अब आपको ये सोचना है कि ये नंबर किसके पास है, एकदम पास में होना चाहिए और आखिरी में जीरो होना चाहिए। तो आप ये बोल सकते हैं कि वन लाख में से अगर वन माइनस करेंगे तो हमको ये नंबर मिल जाएगा। तो हम इसको लिख सकते हैं क्या कि वन लाख माइनस वन करेंगे तो हमको ninety nine thousand nine hundred ninety nine मिल जाएगा। फिर से बता दूं स्टूडेंट्स, अगर आप डायरेक्टली मल्टीप्लाई करके आंसर लिखेंगे तो गलत नहीं होगा, पर जितना टाइम आपका उन नंबर का मल्टीप्लाई करने में जाएगा उसके पहले मैं आपको आंसर लाके दिखा सकता हूं। ओके, तो अब क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में मैंने आपको बताया था जो कि हमने बेसिक कॉन्सेप्ट वाली वीडियो में कवर कर लिए हैं। अगर आपने बेसिक कॉन्सेप्ट वाली वीडियो नहीं देखी स्टूडेंट्स तो आपको वीडियो पहले डेफिनेटली देखनी चाहिए। तो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में क्या होता है, जो नंबर बाहर होता है इसका मल्टीप्लाई इससे भी करते हैं और इसका मल्टीप्लाई इससे भी करते हैं। तो यानी कि हो जाएगा ये nine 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 multiply by one lakh and minus बीच में आ जाएगा और इसका मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो nine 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 multiply by one, यही होती है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। इसका मल्टीप्लाई इससे भी, इसका मल्टीप्लाई इससे भी और बीच में माइनस है तो माइनस आ जाएगा। अब मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, वन का इंटू इससे करेंगे तो ये नाइन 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 रहेगा और one two three four five zero ऐसे के ऐसे ही रहेंगे, माइनस नाइन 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 क्योंकि मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आएगा। अब आपको सिंपली इसको माइनस कर देना है, तो चलिए माइनस करते हैं रफ में। तो नंबर है हमारे पास nine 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 and five zeros हैं एंड माइनस करना है इसमें से नाइन नाइन नाइन।
अब ये जीरो में से नाइन माइनस होगा नहीं तो ये बोरो लेते आएंगे तो हो जाएगा ये एट, ये हो जाएगा नाइन, ये हो जाएगा नाइन, ये हो जाएगा नाइन, ये हो जाएगा नाइन और ये हो जाएगा टेन। टेन में से नाइन गया वन, नाइन में से नाइन गया जीरो, नाइन में से नाइन गया जीरो, फिर ये रहेगा नाइन, ये रहेगा नाइन, ये रहेगा एट, ये नाइन और ये नाइन। ओके, तो इतना आंसर आने वाला है। अब सोचिए स्टूडेंट्स, अगर आप मल्टीप्लाई करते तो आपका इतना जल्दी आंसर नहीं आता, तो ये हो जाएगा nine nine eight, okay this is eight, nine nine zero zero one, this will be your answer. Okay students, clear है? देखिए आप, आप जो ये सॉल्व कर रहे हैं तो आप यहाँ पे इक्वल साइन लगाते चलेंगे, ओके, क्योंकि हम सॉल्व करने पे ही ला रहे हैं। ओके, तो आंसर हो जाएगा इस टाइप से। ओके स्टूडेंट्स, आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।